Very very good afternoon. आज एक टॉपिक कराना था मुझे, बहुत बच्चों का क्वेरी आ रहा था सर चेंज इन इक्विटी और फाइनल अकाउंट में कुछ एक ऐसे टॉपिक्स थे जो कि कह रहे थे सर ये एग्जाम में आ सकता है, पेंडिंग है, तो इसलिए मैंने ये क्लास रखा है आपके लिए कि मुझे एक छोटा सा टॉपिक कराना था, बहुत बच्चों का क्वेरी था और क्वेश्चंस भी बार बार भेज रहे थे कि सर ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करा दो। तो चेंज इन इक्विटी, तो that is आज जो हम करने वाले हैं, हम जो आज पढ़ेंगे, आ, सिर्फ जो जो मुझे लगेगा मैं रिकॉर्ड करके डाल दूंगा या लाइव आऊँगा तो लाइव आ जाऊंगा। फाइनल अकाउंट के अंदर बेसिकली अगर आप देखो तो सबसे मेन जो एक टॉपिक था हमने कर लिया है, that is आपने बनाया statement profit and loss. Topic की बात कर देता हूँ, statement profit and loss plus balance sheet बना चुके हो। इसके बाद एक अलग से प्रोविजन फॉर टैक्स का टॉपिक डाला हुआ था, ये भी हो गया। एक अलग से रिजर्व एंड सरप्लस का टॉपिक था, ये भी हो गया। एक अलग से हमारा चेंज इन इक्विटी है, चेंज इन इक्विटी का शेड्यूल बनाने को बोला गया है, तो वो हमें बोला गया, तो वो हम आज सीख लेंगे। और ये तो बाकी तीनों हो चुके हैं और कुछ एक थ्योरी इसके अंदर पार्ट आ सकता है एग्जाम में, हम उसकी बात करेंगे। Sir cash flow statement not more in syllabus. अब देखो पहले का अभी कोई ऐसा मेरे पास अपडेट तो आया नहीं है। खुशहरगा, अगर आपके पास कोई भी अपडेट हो तो आप मुझे WHATS APP करिएगा, लेकिन ऑफिशियल नोटिस देखेंगे, चेक करेंगे, फिर मैं उस पर रिलाई कर पाऊंगा कि हाँ है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ ना, हमारे पास ये ऐसी दिक्कत क्यों आई, क्योंकि जो बैलेंस शीट है और नेक्स्ट ईयर जो बच्चा पढ़ेगा उसका भी चेंज हो जाएगा। सबसे पहले मैं थोड़ा सा पुराने बैक से चलता हूँ स्टोरी में। हमारा बैलेंस शीट हमें बचपन में सिखाया जाता था कि बैलेंस शीट जो होता है वो इस तरीके से होता है, और हमने ऐसे बैलेंस शीट बनाए भी हैं और ये बैलेंस शीट हमें दिमाग में रटा हुआ है कि सर ये बैलेंस शीट तो पता ही है, इस साइड में आप लाइबिलिटी लिखते हो और इस साइड में आप क्या लिखते हो, एसेट्स। पहले ये बैलेंस शीट आया करता था, सबसे स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ मैं। सबसे स्टार्टिंग में जब ये वाली बैलेंस शीट आई तो उस केस के अंदर हम क्या करते थे, यहाँ पे हमने लिख दिया बिल्डिंग और फिर मैंने लिख दिया स्टॉक और फिर लिख दिया मैंने मशीनरी।
ये इस तरीके से लिख दिया, यानी पहले फिक्स एसेट्स डाला, फिर करंट एसेट्स डाला, फिर फिक्स एसेट्स डाल दिया, यानी कोई भी यहाँ पे सीक्वेंस नहीं है। तो धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा ग्लोबलाइजेशन बढ़ता जा रहा है और जैसे जैसे बिजनेस बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे चेंज आता जा रहा है। फिर आया कि भैया <clears throat> आपको ऐसे बैलेंस शीट नहीं बनाना, आपको शेड्यूल थ्री के हिसाब से बनाना है। फॉर्मेट तो यही रहेगा लेकिन आपको शेड्यूल थ्री के हिसाब से बनाना है। ये 2013-14 में, बारह तेरह में आया कि आपको शेड्यूल थ्री, इसके अंदर मार्शल ऑफ बैलेंस शीट के नाम से भी जाना गया और बोला गया कि भैया आप इसको कैटेगराइज करिए, पहले आप लिखिए फिक्स एसेट्स और इसके अंदर आप लिखिए बिल्डिंग और फिर लिखिए आप मशीनरी और फिर आप लिखिए करंट एसेट्स और यहाँ पे लिखिए स्टॉक। लेकिन फॉर्मेट वही रखा गया, टी शेप, बदला नहीं गया फॉर्मेट जब आया। तो ये शेड्यूल फोर था, मैंने थ्री गलती से लिख दिया, शेड्यूल फोर था पहले हमारे पास, शेड्यूल फोर। फिर धीरे धीरे एडवांस आता गया आता गया, फिर बोला गया कि भैया अब ऐसे बैलेंस शीट नहीं बनाएंगे, अब बैलेंस शीट का फिर से पैटर्न चेंज करने जा रहे हैं। कंपनीज एक्ट 2013 आया, ये 1956 के टाइम पे था। कंपनीज ने बताया कि भैया हम शेड्यूल थ्री से बनाएंगे बैलेंस शीट, और अब बैलेंस शीट बनाने का कुछ प्रोविजन ऐसा रखा इन्होंने, और अंदर की भी बहुत सारी जानकारियां बदली, ऐसा नहीं है कि अंदर की जानकारियां नहीं बदली, बहुत सारी जानकारियां इन्होंने बदली। बोला ऐसा रखेंगे बैलेंस शीट जो अभी बनाते हुए आपने सीखा है, इधर हम रखेंगे नोट कुछ इस टाइप से, इधर रखेंगे नोट, इधर अमाउंट, यहाँ पे आएगा इक्विटी एंड लाइबिलिटी और यहाँ पे एसेट और सोन चलता रहेगा, जैसे यहाँ पे शेयर होल्डर फंड और इस तरीके से चलता रहेगा। पहले लाइबिलिटी को रखा गया, फिर एसेट्स को रखा गया, ये अब तक चलता ही आ रहा था। इसके बाद फिर से अमेंडमेंट आ गया कि भैया अब हमारे इंडिया के अंदर सारी अकाउंटिंग को ग्लोबलाइजेशन करने की तरफ जाने लगे। ये पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो हुआ करता था जो एक से उनतीस था, बाद में रियलाइज हुआ कि भैया हमें जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को छोड़ो, अब हम जाएंगे इंटरनेशनली जाएंगे, आईएफआरएस को फॉलो करेंगे हम सभी के सभी, जिससे कि बाहर का बिजनेस इंडिया में आए। उसके बाद उन्होंने अपना एक न्यू अकाउंटिंग एएस जो था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को इन्होंने फैसला कर लिया जब तक चल रहा है चलाते जाएंगे और इसको बदल देंगे, और हम आईएफआरएस तो नाम रखेंगे नहीं, क्योंकि आईएफआरएस का नाम अगर रखते हैं तो लगेगा कि कॉपी कर लिया हमने बाहर से, तो इन्होंने इसका नाम दे दिया एक new AS, that is Ind, I N D और एएस रख दिया नाम, यानी हम अपने इंडिया के नए एएस बनाने जा रहे हैं। तो बोला गया कि हम इतने सारे इंड एएस है, अगर हम सारा का सारा चेंजेस पढ़ाएंगे तो बिजनेस का सारा का सारा अकाउंटिंग कोलैप्स हो जाएगा, तो हम ऐसे नहीं करेंगे।
हमें पहले धीरे धीरे पढ़ाना है। तो पहले ग्यारहवीं क्लास के अंदर अभी फिलहाल बच्चों को सिर्फ बताया गया है कि एएस और इंड एएस होता है बस, और ज्यादा नहीं। फिर फर्स्ट ईयर में बताया गया कि भैया इंड एएस के अंदर ये ये चीजें हैं, कुछ कुछ चीजें बताई गई। तो साथ के साथ अभी पैरेलली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी चल रहा है और इंड एएस भी चल रहा है, लेकिन लिमिटेड कंपनी जितने भी है और जिसकी टर्नओवर एक सर्टेन लिमिट दे रखा है उससे ऊपर होगा तो उस पर इंड एएस अप्लाई होगा, अदरवाइज सब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अप्लाई होगा। मर्जी है तो इंड एएस कर लो, अभी बिल्कुल कंपलसरी नहीं किया गया। bcom के अंदर आपके सेकंड ईयर के अंदर, bcom सेकंड सेमेस्टर के अंदर, bcom के अंदर उन्होंने धीरे धीरे जब नया सिलेबस आया एनईपी, तो उन्होंने सोच लिया कि अब हम इंड एएस फॉलो ही करवाएंगे। तो जब इंड एएस आया तो जितनी भी चीजें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग था वो तो हमें पता ही था, लेकिन इंड एएस आया तो इंड एएस में बातें बदल गई। अब उन्होंने कहा कि भैया फिर बैलेंस शीट बदलो, जो शेड्यूल टू था इनको अब डिवीजन के नाम से इन्होंने बोलना चालू कर दिया, डिवीजन बोला अब फिर बैलेंस शीट बदलो। अब तो इंड एएस के अंदर बैलेंस शीट का फॉर्मेट बदल दिया, बोला वैसा ही रहेगा लेकिन जैसे फॉरेनर वगैरह फॉलो करते हैं ना वही लेके चलेंगे हम भी, ताकि उनको दिक्कत ना हो। उन्होंने बोला कि भैया हम अब क्या करेंगे, पहले हम रखेंगे एसेट, एसेट्स में वही रहेगा हमारा फिक्स एसेट्स और करंट एसेट्स। मैं थोड़ा नाम को और सिंप्लीफाई कर रहा हूं, समझ लो ताकि। और फिर बी पार्ट जो होगा उसमें रखेंगे हम sir equity and B part में रखेंगे हम लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी के अंदर ए पार्ट होगा नॉन करंट लाइबिलिटी और बी पार्ट होगा करंट लाइबिलिटी। यानी जो शेयर होल्डर फंड था, रिजर्व एंड सरप्लस था और उसके अंदर मनी पेंडिंग अलॉटमेंट सब खत्म कर दिया उन्होंने। उन्होंने बोला कि भैया इक्विटी के अंदर दो चीजें होंगी, एक तो होगी इक्विटी शेयर कैपिटल और एक होगा other equity share capital. Other equity share capital that is reserve and surplus का ही मॉडर्नाइज नेम कर दिया गया कि अदर इक्विटी दे दिया हम, इक्विटी अदर में, इक्विटी के अंदर रखा गया सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर कैपिटल जो कि था हमारा। अब यहां पे थोड़ा सा फिर गेम चेंज किया इन्होंने, इन्होंने फिर थोड़ा बहुत फेरबदल किया, बोला भैया इक्विटी का मतलब क्या होता है ये बता दो। अब आप अदर तो समझ गए, आपने बताया कि अदर का मतलब है sir reserve and surplus, that is capital reserve, general reserve, free reserve, retain earning, dividend equalisation reserve, statutory reserve, जितने भी रिजर्व है वो इसमें आ जाएगा। बोला ओके, ये तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इक्विटी के अंदर क्या आएगा, तो इक्विटी के अंदर बोला गया कि भैया आएगा इक्विटी शेयर कैपिटल और इसके अंदर आएगा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। लेकिन यहां समस्या आ गया कि प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दो टाइप के होते हैं, एक रिडीमेबल और एक नॉन रिडीमेबल जिसे इररिडीमेबल कहते हैं, वो कहते हैं अगर कोई भी रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर है, क्योंकि अब तो रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ही इशू होते हैं, इररिडीमेबल तो बैन ही कर दिया गया है, लेकिन पहले का कोई इशू होगा इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, तो बोला गया इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर तो इक्विटी का पार्ट माना जाएगा, और जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीमेबल वाला होगा उसे हम मानेंगे नॉन करंट लाइबिलिटी का पार्ट मान लेंगे। अब यानी अब प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हो सकता है इक्विटी का भी पार्ट हो और हो सकता है कि लाइबिलिटी का भी पार्ट हो। ये किसके अंदर सजेशन दिया गया है सर? ये इंड एएस के अंदर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में कोई बदलाव नहीं है। और आपको जो एग्जाम में अभी फिलहाल आएगा, अभी फिलहाल बैलेंस शीट बनाने को आएगा, वो इंड एएस के अकॉर्डिंग नहीं आएगा, नॉर्मल एएस के अकॉर्डिंग आएगा। तो आपको तो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर जैसे बनाते थे वही बनाना है, ठीक है। अभी ऐसा बहुत एकदम से अप्लाई नहीं कर दिया कि आपको करना ही करना होगा। तो मेन चेंजेस, अब भैया इसके ऊपर डिविडेंड की बात आएगी। बोला गया इसके ऊपर जो भी डिविडेंड होगा, पहले आप क्या करते थे, रिजर्व एंड सरप्लस से माइनस करते थे, बोला नहीं अब इसको रखो आप अदर फाइनेंस कॉस्ट में डाल दो इसको। अब finance cost statement of profit and loss में आपको समझ में आ रहा है कि अगर इसे नॉन करंट लाइबिलिटी में डाल दिया हमने तो यानी डिबेंचर बॉन्ड वो सब आते हैं नॉन करंट लाइबिलिटी में, उसके इंटरेस्ट को कहां डालते हैं फाइनेंस कॉस्ट में। सेम इसके डिविडेंड को भी कहां डाल दो वहां पे फाइनेंस कॉस्ट में। लेकिन अगर इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर हो तो उसको एज एन इक्विटी के तरीके से ट्रीट करोगे। ये मेजर बदलाव किया गया इसके अंदर। और भी बहुत सारी चीजें कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम कुछ भी नहीं होता। हाँ, यहाँ पे मेजर एक बात को ध्यान रखा गया कि कई बार हम पीछे जो भूल जाते हैं दैट इज कॉल्ड एडजस्टमेंट, जिसको हम बोलते हैं एडजस्टमेंट। उस एडजस्टमेंट को उन्होंने क्या करा कि जो नोट्स बनाए हैं उसी नोट्स के अंदर ही माइनस प्लस करके उस एडजस्टमेंट को उन्होंने दिखा दिया कि नोट्स के अंदर ही माइनस एंड प्लस करके एडजस्टमेंट में हो जाएगा। एक्चुअली कॉलेज टीचर ने सेंड किया है अपडेट सिलेबस, तो आप एक बार सिलेबस भेज दीजिएगा। बाकी बच्चे जब तक मैं फाइनली बता ना दूं, देख ना लूं, तब तक हम विश्वास नहीं कर सकते हटा या नहीं हटा, ठीक है ना। तो एक बार वो देख लेंगे जो सिलेबस रिड्यूस की बात कर रहे हैं। अभी कम टू द पॉइंट पे आ जाते हैं। यहाँ तक सभी स्टूडेंट को होपफुली क्लियर हो गया होगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो बच्चे अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन बच्चे क्रिएट करेंगे और वो कंफ्यूजन लेके आएंगे, सर हमें कौन सा बैलेंस शीट फॉलो करना है, आपने तो पहले लाइबिलिटी और फिर एसेट्स बताया है और अब बोल रहे हो चेंज हो गया। तो चेंज वाला अभी हंड्रेड परसेंट अप्लाई नहीं हुआ है आपके ऊपर, आपको पुराने वाले मेथड से ही फॉलो करना है। चेंज वाले में से थोड़ा सा पार्ट आपको सिर्फ सीख के जाना है, दैट इज इक्विटी वाला। सेपरेट क्वेश्चन इस इक्विटी वाले के नोट्स के ऊपर आ सकता है, सिर्फ ये वाला पार्ट हमें सीख के जाना है और कुछ भी हमें इसमें नहीं सीखना है, बस ये मैं आपको बताना चाहता हूं। तो सर इक्विटी को सीखने के लिए थोड़ा सा हम डिफरेंस भी पढ़ लेते हैं इसके अंदर के क्या-क्या डिफरेंसेस हैं आपकी किताब में, ऑल्दो गिवन है तो एक बार देख लेते हैं। ये डिवीजन टू है, यानी ये इंड एएस है, और डिवीजन वन यानी पुराने वाला, ये ओल्ड वाले की बात करेगा। तो कहा division two schedule and three is applicable company whose financial statement are prepare according to with Ind AS Indian accounting standard 2015 revise rule के हिसाब से, यानी जिसके ऊपर एप्लीकेबल है। मैंने बता दिया हर एक लिस्टेड कंपनी के ऊपर ये क्या है, एप्लीकेबल है, तो आपको ज्यादा सोचना और टेंशन भी नहीं लेना है। ये कहता है डिवीजन वन जो है, जो शेड्यूल थ्री में बताया गया था, whose statement are prepare comply with the accounting standard, ये किसके हिसाब से, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, यानी ये एएस के अकॉर्डिंग चल रहा है और ये इंड एएस के अकॉर्डिंग चल रहा है। आगे बोला गया ट्रीटमेंट ऑफ प्रेफरेंस डिविडेंड, मैंने अभी बताया प्रेफरेंस डिविडेंड। कहा गया कि required to the dividend redeemable जो प्रेफरेंस शेयर का होगा वो इंक्लूड होगा कहां पे जाके, फाइनेंस कॉस्ट। और यहां पे क्या था, जो प्रेफरेंस शेयर था रिडीमेबल हो इरिडीमेबल, वो सरप्लस में से क्या हो जाएगा, एडजस्टमेंट हो जाएगा सरप्लस में जाके। समझ में आई बात? तो जो मेजर चेंजेस लेके आए ये statement showing change in equity, तो इसके अंदर इन एडिशन फॉर्मेट बनाया जाएगा statement profit and loss balance sheet के अलावा addition provision format statement change in equity. यहां पे ऐसा कुछ भी नहीं था, पुराने वाले में मैंने बताया ही नहीं। In other division the provision format statement of profit and loss balance sheet के अंदर ही इनकॉर्पोरेटेड होता है, इसे अलग से कोई दिखाने की जरूरत नहीं है। Extra ordinary item, extra ordinary item क्या होता है सर? जैसे कि अर्थक्वेक से हो गया, कुछ ऐसा भूकंप आ गया, या loss by fire, loss by theft. तो बोला गया कि भैया इसके अंदर इसकी कोई जगह नहीं है। कहता है कि does not have any concept of extraordinary item. बोला नुकसान हुआ है तो माइनस करो आप इनकम में से, और फायदा हुआ है तो जोड़ो, बस ये कॉन्सेप्ट लेके चले। और ये क्या कहते हैं कि भैया इसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम को अलग से नोट्स टू अकाउंट्स में हमें दिखाना पड़ेगा, क्योंकि धीरे धीरे हम फॉरेन यानी हम पूरे नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पे अकाउंटिंग करने जा रहे हैं। इससे आपको फायदा ये मिलेगा कि आप जो है बाहर भी अगर कभी इन केस जाते हो तो उस सिचुएशन में आपको जॉब अकाउंटेंट की मिल सकती है। अगर मैं बोलूं राइट now present जो अभी है सिचुएशन, अगर इंडिया का कोई भी सीए बाहर जाता है जॉब करने के लिए तो वो नॉर्मल बेरोजगार इंसान ही माना जाएगा। बीइंग रीजन उन्होंने पूरा इंटरनेशनल, उनको वहां पे एक पेपर देना पड़ सकता है और वहां की अकाउंटिंग को समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि नहीं समझ पाएगा, समझने में टाइम लगेगा तो फिर वहां बैठ पाएगा। तो उन्होंने सोचा जब ये सिचुएशन आ रही है तो हम ऐसी अकाउंटिंग ग्लोबलाइजेशन बेसिस पे कर दें जिसमें सबकी अकाउंटिंग एक है। यहां से कोई बच्चा अगर मान लेते हैं कि ग्रेजुएशन करके भी बाहर बोले कि मैं अकाउंटिंग करना चाहता हूं और वो दुबई चला जाए या कहीं भी चला जाए तो वहां पे एक अकाउंटेंट की नौकरी आराम से पा सकता है। तो बस ये पर्पस है हमारे इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट का।
अदर कंप्रेहेंसिव इनकम, जो अदर इनकम है, रिक्वायर्ड अदर इनकम के लिए रिक्वायर्ड अदर इनकम है, there is no such requirement. कहता है comprehensive income is to part statement profit and loss required to the division one, no such, मतलब ये एक अलग से अदर इनकम को दर्शाया जाएगा जब स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस। अब तो आप पढ़ नहीं पाओगे क्योंकि आपका शायद दो साल बाद बच्चे फुल्ली एप्लीकेबल हो जाएगा इंडिया, दो साल बाद धीरे धीरे। ट्रीटमेंट ऑफ प्रेफरेंस शेयर, अब बताओ प्रेफरेंस शेयर क्या होगा? Non redeemable preference share are to be disclose part of equity और redeemable preference share part of non current liability, जो मैंने पहले बताया आपको। There is no such of bifurcation division one, बोलता भैया इसमें कोई बाइफिकेशन ही नहीं है, यहाँ तो सिर्फ सेक्शन पचपन लगता है, बात खत्म, झंझट खत्म, और इसके हिसाब से ये तो सिर्फ इक्विटी का पार्ट माना जाता है। रिट्रोस्पेक्टिव चेंजेस, भैया इसके अंदर there is no such requirement, और यहाँ पर रिट्रोस्पेक्टिव चेंजेस अकाउंटिंग पॉलिसी को हम दिखाएँगे बैलेंस शीट में, और यहाँ पे नहीं दिखाया जाता था। Bifurcation of the balance sheet item, यहाँ पे बाइफिकेशन कर दिया गया पहले, in addition current non current classification division, further bifurcation assets and liability ये कर दिया गया, ओनली करंट और, अ, non current classification assets liability provided. अब क्या कर दिया गया है सर, यहाँ पे कर दिया गया non current classification division one, division two में further bifurcation assets financial non financial item के नाम से भी कर दिया गया। जैसे कि आपको मैंने बताया कि लाइबिलिटी के अंदर इक्विटी एक अलग पार्ट कर दिया, नॉन और लाइबिलिटी एक अलग पार्ट कर दिया। इक्विटी में सिर्फ इक्विटी और अदर इक्विटी रहेगा और लाइबिलिटी के अंदर करंट लाइबिलिटी और नॉन करंट लाइबिलिटी, तो थोड़ा सा बाइफिकेशन चेंज कर दिया गया। सीक्वेंस ऑफ एसेट्स लाइबिलिटी, इसके अंदर पहले एसेट्स को रखा गया है, उसके बाद लाइबिलिटी को, यहाँ पे पहले लाइबिलिटी को और फिर एसेट्स को। तो एक बार को मैंने ये डिफरेंशिएट बताया आपको, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है ये डिफरेंशिएट। तो होपफुली अब समझ में आ रहा होगा कि चेंज इन इक्विटी का क्या माजरा है। चेंज इन इक्विटी में आपको एक तो सीखना है, अ, इक्विटी के नोट्स और एक सीखना है आपको अदर इक्विटी के नोट्स। तो अदर इक्विटी का नोट्स तो पहले से ही आता है आपको, that is the reserve and surplus, और इक्विटी का नोट भी आपको पहले से आता है, बस थोड़ा सा जो चेंज है वो मैं करके आपको यहाँ पे बता दूँगा। अच्छा, एक क्वेश्चन और बीच में मैं लेना चाहूँगा कि कई बार पूछ लेते हैं कि इनकम को, कुछ एक क्वेश्चंस ना इस चैप्टर में नहीं है, आगे भी मिलेगा। कई बार बोला जा सकता है कि टोटल जो इनकम हो सकता है उसको राउंड ऑफ कैसे करेंगे, तो बोला गया अगर लेस देन हंड्रेड करोड़ आपका बिजनेस है तो वहाँ राउंड ऑफ नियरेस्ट हंड्रेड कर दीजिएगा, या फिर आप थाउजेंड कर सकते हैं अगर के में लेके चलेंगे, या लैक्स में चलते हैं लैक्स में लेके चलेंगे, और मिलियंस डेसिमल जैसे। अब इसका मतलब क्या हुआ समझो, अगर मेरा आप बीस हजार मैंने दो हजार पांच लिखा है, ठीक है, तो अब दो हजार पांच लिखा है तो नियरेस्ट हंड्रेड करना है, तो दो हजार पांच का मतलब मैं सिर्फ इसको दो हजार लेके चलूँगा। इसको बोलते हैं राउंड फिगर करना, मतलब ऊपर के छुटपुट अमाउंट जैसे टू पॉइंट फाइव सिक्स हो तो आप टू पॉइंट सेवन मान सकते हो उसको, ऐसा रहता है, यही है। लेकिन आप थाउजेंड में चल रहे हो, मान लो दो सौ पांच के कर दिया आपने, तो थाउजेंड में कर दीजिए आप, 200 के करिए इसको, 205 के मत करिए, 200 के कर दीजिए इसको। ऐसे लैक्स में है आपका 205 लाख है, ऐसे लिख देते हैं ना कई बार डिजिट, तो आपको 205 की जगह पे 200 लाख लिखिए। हाँ, लेकिन अगर 200, आ, 200 मान लेते हैं सड़सठ लाख है तो आप दो सौ सड़सठ मत लिखिए, यहाँ पे 300 लाख कर दीजिए, लैक्स में कर दिया गया। और अगर 100 करोड़ से ज्यादा है तो आप नियरेस्ट किससे करेंगे, लैक्स में करेंगे, मिलियन में करेंगे, करोड़ में करेंगे, डेसिमल देयर ऑफ जो भी आपके पास अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंगली आप करेंगे। ये सारा का सारा एक पॉइंट आपको बताया गया है जो कि आप रिमाइंड रखिएगा कि कैसे कैसे होगा। चलिए सर, यहाँ पे फाइनेंशियल अकाउंट का मैंने थोड़ा सा ये ओवरव्यू दे दिया। अब हम बात करते हैं sir change in equity. Change equity में पहले ही मैंने थोड़ा फॉर्मेट बना लिया है, दैट इज कौन सा पार्ट है चेंज इन इक्विटी में सबसे पहला पार्ट है आपका शेयर कैपिटल का। एक बार इसको ध्यान दीजिए, पहले मैं इक्विटी की बात कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ इक्विटी की मैं बात कर रहा हूं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इक्विटी की बात कर रहा हूं मैं पहले। तो सर यहाँ पे थोड़ा सा मुझे वेरिएशन करना पड़ेगा क्योंकि ओपनिंग बैलेंस और के अंदर यहाँ दो चीजें आ जाएगी, इक्विटी यहाँ लिख रहा हूं मैं, इक्विटी शेयर कैपिटल आ जाएगा प्लस आपका इररिडीमेबल, क्या अगर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के आगे कुछ नहीं लिखा तो आप ऑलवेज कंसीडर कर लीजिएगा कि ये इररिडीमेबल वाला ही है, ठीक है, उसे ऑलवेज कंसीडर कर लीजिएगा कि वो इररिडीमेबल वाला ही पार्ट है। तो सर क्या चेंजेस है एक बार समझ लीजिएगा। इसको अलग-अलग बुक में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से करा हुआ है। मैंने कोशिश किया है कि इसको सिंपल वे में बताया जाए ताकि आप इतना ज्यादा वो परेशान ना हो। ओपनिंग बैलेंस यानी साल के शुरू में बैलेंस, जैसे कि आपको 2010 दे दिया और 2011 दे दिया, तो दैट इज ओपनिंग बैलेंस और दैट इज क्लोजिंग बैलेंस, ये सिंपल सी बात है। ओपनिंग बैलेंस के अंदर इक्विटी शेयर ले लो और रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ले लो, ये आ जाएगा। अगर कोई भी change equity share prior period error, मतलब पहले कभी हमने मान लो कोई इक्विटी शेयर इशू किया था उसको लिखना भूल गए तो यहाँ ऐड कर दो। अगर पहले कोई शेयर मैंने बाय बैक कर लिया था उसको एडजस्टमेंट करना भूल गए तो माइनस कर लो। यानी आपका इक्विटी अगर बढ़ रहा है तो प्लस सेक्शन में लिख दो और घट रहा है तो उसको माइनस ले लो। इन दोनों को ए प्लस बी करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा सी, जिसको बोलते हैं रीस्टेटेड बैलेंस। नया वर्ड डाल दिया, मैं तो सिंपल बोलूंगा कि बैलेंस डाल दो तब भी चलता है, लेकिन यहाँ पे नया वर्ड डाल दिया रीस्टेटेड बैलेंस, आगे दो एक वर्ड और डाल दिया।
इसके बाद कोई भी चेंजेस इन इक्विटी है करंट ईयर में, जैसे बोनस इशू किया वो ले लो, बायबैक किया वो ले लो, फ्रेश इशू किया है वो ले लो, उन सभी को एड लेस करने के बाद फाइनल क्लोजिंग बैलेंस इक्विटी का आ जाएगा। तो ये आ गया हमारा इक्विटी वाला सेक्शन। नीचे में नए वाला करना है, बस ये फर्क रखा। इसको करने का ना कई बार बुक वाले क्या करते हैं, इसको इस फॉर्मेट के अंदर दिखा देंगे, तो आप परेशान मत होना, इस फॉर्मेट में दिखाएंगे वो कि जैसे कि हमारा ओपनिंग बैलेंस, चेंज, फिर रीस्टेटेड बैलेंस और फिर चेंज करंट ईयर और फिर क्लोजिंग बैलेंस। तो इस फॉर्मेट में लेके चल लेते हैं और मैंने सिंप्लिसिटी करके इस फॉर्मेट में लेके आया हूं। आप मुझे यहां तक बताइए कोई डाउट है कि नहीं है। पहले इस स्टेटमेंट बैलेंस इक्विटी में देखिए कोई डाउट है। सिक्स परसेंट डिबेंचर समथिंग है तो पता नहीं क्या क्या बात कर रहे हैं ये। भाई मैं ये करवा रहा हूँ, पहले आप एक बार देख लीजिए। Discount on issue of debenture कहाँ आएगा, पहले इसकी बात कर लेते हैं जो हमारा टॉपिक चल रहा है। इसको बहुत मतलब आ सकता है, पिछली बार बारह नंबर में क्वेश्चन आया था और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, वो क्वेश्चन भी मैं दिखाऊंगा और बच्चे उसको शायद बोल रहे थे सर ये नया टॉपिक आ गया, तो मैंने सोचा इस बार करा देते हैं, पिछले साल का ही पेपर में आया हुआ है ये। सर एक share capital, equity share capital आया, इसके बाद कौन सा आएगा, अदर, अदर इक्विटी के नाम से। अदर इक्विटी क्या होगा सर, ये है हमारा अदर इक्विटी। तो अदर इक्विटी लाइक क्या होता है सर, रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस ले लो, रिटेन अर्निंग पहले कॉलम पे रखना, फिर आप लिख लो और कोई भी लिख सकते हो, लाइक आप कैपिटल रिजर्व लिख सकते हो, सिक्योरिटी प्रीमियम लिख सकते हो, जो भी आ जाए, रिवैल्यूएशन रिजर्व लिख सकते हो, जो भी क्वेश्चन में गिवन हो। इसके बाद लास्ट वाले कॉलम में आपने लिख लेना है सर टोटल, ठीक है ना। तो जो भी होगा सब लिख के और लास्ट में टोटल करके और फाइनली लास्ट में हम यहाँ पे टोटल कर देंगे। तो सबसे पहले सेम है, कॉन्सेप्ट एकदम सेम है। बिगनिंग में आ जाएगा जो भी होगा, स्टार्टिंग में बिगनिंग में होगा, रिटेन अर्निंग होगा, मान लो ये सब नहीं है तो कोई बात नहीं, ये यहां आ जाएगा। इसके बाद चेंज प्रायर पीरियड आइटम, कुछ चेंज हुआ जिसको एडजस्टमेंट बोलते हैं, जैसे कि पिछली बार लॉस बाय फायर हो गया, लॉस बाय थेफ्ट हो गया, तो ऐसे कुछ चेंजेस करेंगे जिससे हमारे प्रॉफिट पे इंपैक्ट आएगा। अगर प्रॉफिट बढ़ रहा होगा तो प्लस में करके खत्म करेंगे, अगर प्रॉफिट घट रहा होगा उस इंपैक्ट से माइनस कर देंगे। जैसे मैंने कहा कि डेप्रिसिएशन पिछली बार दस हजार लगाना था, कम लगाया दस हजार, तो उससे हमारा प्रॉफिट पिछली बार का बढ़ गया होगा, तो प्रॉफिट ठीक करने के लिए कम करेंगे तो माइनस हो जाएगा हमारा दस हजार। इसके बाद रीस्टेटेड बैलेंस यानी ये वाला आपका टोटल आ जाएगा, ऐसे ये टोटल आ गया, इनको करके टोटल आ गया। अब इसी के अंदर यहाँ नेट प्रॉफिट ऐड कर दोगे, जो भी टोटल आएगा नेट प्रॉफिट ऐड कर दोगे और ये कंटिन्यू चलता रहेगा। अगर आगे आपको दिखता है तो, वैसे तो ऊपर ही आ जाएगा, ये खाली जाएगा नीचे।
अगर डिविडेंड दिया है तो माइनस और जनरल रिजर्व ट्रांसफर किया है तो वो भी माइनस करोगे, लेकिन जनरल रिजर्व ट्रांसफर किया है तो माइनस कर दोगे। तो एक यहाँ पे मैं इसके जगह पे जनरल रिजर्व का कॉलम बनाऊंगा। यहां से तो आपको याद होगा रिजर्व एंड सरप्लस में हम क्या करते थे, जनरल रिजर्व ऊपर रखते थे या नीचे रखते थे, पी एंड एल से माइनस करके जनरल रिजर्व में क्या करते थे, ऐड कर देते। सेम यहाँ पे, यहाँ पे हम स्टेटमेंट यानी रिटेन अर्निंग या नेट प्रॉफिट से माइनस करके जनरल रिजर्व वाले कॉलम में लेके चले जाएंगे। ये नेट प्रॉफिट कहां से आएगा सर? ये आएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस से। ये आएगा sir statement profit and loss से आ जाएगा। तो मैं एक आपको बुक का क्वेश्चन कर, बुक का क्वेश्चन तो बुक में मैंने काफी क्वेश्चन ढूंढा लेकिन नहीं मिला, तो पीसी तुलसियान में से एक क्वेश्चन आया हुआ था लास्ट ईयर, तो उसी को देखते हुए मैं कराने वाला हूं अब मैं। तो सबसे पहले हम चेंज इन इक्विटी और सारी चीजों को लेके एक क्वेश्चन कर लेते हैं जो आपके एग्जाम में भी आया हुआ है, और मैं format as it is copy कर लेता हूं ताकि मैं जल्दी करा पाऊं आपको। बस यही टॉपिक मुझे आज करवाना था। और एक सीएसआर वाला पॉइंट है कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसके अंदर भी है पॉइंट, लेकिन हाँ याद रखिएगा वो जो सीएसआर वाला पॉइंट है ना, वो मैंने आपको सिक्स यूनिट में अच्छे से बताया कि सीएसआर कौन बनाएगा, कब बनाएगा, कितना बनाएगा। सिक्स यूनिट कह रहा हूँ, फिफ्थ यूनिट में बनाया हुआ है, तो आप ध्यान रखिएगा अगर आपको सीएसआर वाला टॉपिक इसके अंदर नजर आए तो उसके थ्योरी को आप यूनिट नंबर फाइव में से देख लीजिएगा, वहां पूरा एक्सप्लेन है क्योंकि वहां सीएसआर का पूरा टॉपिक ही गिवन था इसलिए। ठीक है, चलिए मैं इक्विटी इधर बना लूं या अगले पेज पे बना लूं। यहाँ क्वेश्चन चाहिए होगा मुझे, जो लास्ट ईयर क्वेश्चन आया है वो मैं दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर, शायद मैं एक बात क्लियर कर दूं कि विजुअल अच्छे से ना हो, आप लोगों के पास क्वेश्चन हो सकता है, टेन ईयर में क्वेश्चंस गिवन है, तो मैं इसको लेके चलता हूं। चलिए चलिए क्वेश्चन थोड़ा बड़ा रखना पड़ेगा, तो मैं इस पूरे को फिर से एक बार ट्रांसफर कर देता हूं नेक्स्ट कॉलम में, और वहां पे हम अदर इक्विटी बना लेंगे, है ना। यहाँ पे हम अदर इक्विटी बना लेते हैं। अदर इक्विटी का कॉलम ये खींच रखा है पहले से, तो इसी का यूज कर लेंगे। इसको दो पार्ट में मैं लेके चल रहा हूं जरूर, लेकिन हटा देते हैं इसको, छोटे छोटे कॉलम बना बना लेंगे जो जरूरत होगी हमें।
क्वेश्चन छोटा छोटा कर देते हैं इसको, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगा वैसे वैसे कॉलम बनाना है। वो तो मैंने एक एग्जांपल लिया था कि ये जो जो रिजर्व हो वो ऐसे डाल देंगे, इधर ले लेते हैं, ठीक है, जस्ट एक क्वेश्चन देखने के लिए। तो पहले सबसे पहले इधर आ जाते हैं, आ, कलर चेंज कर लेते हैं, ये रहा, ये ले लेते हैं ब्लू। कहता है इक्विटी शेयर दस रुपए का एक है और ये करोड़ में है, फिफ्टी करोड़ का, तो मैं सारे डिजिट करोड़ में लूंगा। तो फिफ्टी करोड़ का इक्विटी शेयर कैपिटल है और इसके नीचे ही देता है five percent preference share hundred rupees each beginning, और बिगिनिंग में दे रहा है ये दोनों। तो हम पहले बिगिनिंग वाले बैलेंसेस को लिख लेंगे इक्विटी में, तो हमारे टोटल कितने हो जाएंगे, equity share plus preference share, दोनों को ऐड कर दोगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी करोड़ में है। मान लो इसके आगे आ, करोड़ को भूल जाओ, पचास साठ ऐसे करके जोड़ लोगे तो इजी रहेगा। हाँ बिल्कुल, ऊपर आप करोड़ एग्जाम में लिख सकते हो, सी जैसे ऊपर यहाँ लिख दिया सी आर ओ आर एस, ऐसे लिख दिया आपने, आर ई एस है, और आप ऐसे कॉलम में कर सकते हो, ठीक है। या कई बार ऐसा भी करते हैं, यहाँ पे जीरो लिख दोगे, जितने जीरो कम करने हैं, जैसे एक करोड़ पे अगर जितने भी जीरो होते हैं, सात जीरो है तो आप सात जीरो लगा के फिर आगे कर सकते हो उसके हिसाब से। चलिए अब आगे कहता है रिटेन अर्निंग। रिटेन अर्निंग वाली बात आ गई है, तो मैं रिटेन अर्निंग तो कहाँ जाएगा, हमारा अदर इक्विटी का पार्ट है, मैं लिख रहा हूं अदर इक्विटी में जाऊंगा। इसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम भी अदर इक्विटी का पार्ट है, इसके बाद कैपिटल भी, ये भी अदर इक्विटी का पार्ट है, रिवोल्यूशन रिजर्व ये भी अदर इक्विटी का पार्ट है, मतलब कि रिजर्व एंड सरप्लस का पार्ट है। चेंज रिजल्टिंग कहता है करेक्शन प्रायर पीरियड आइटम, ये भी अदर इक्विटी का पार्ट है। चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी, ये भी अदर इक्विटी, जो भी पॉलिसी चेंज हुआ अदर इक्विटी में जाएगा, यानी रिजर्व एंड सरप्लस में। नेट प्रॉफिट दे रखा है, ये भी अदर इक्विटी का पार्ट है, यानी वहीं जाएगा। रिवैल्यूएशन, ये भी अदर इक्विटी, यानी सारे पार्ट ये रिजर्व एंड सरप्लस के हैं। Dividend paid during the year, ये भी किसका पार्ट है, अदर इक्विटी। अब कहता है फिफ्टी लाख के आपने न्यू शेयर इशू किए हैं, फिफ्टी लाख इंटू में टेन करोगे और each at hundred rupees during the year. कहता है कि भैया हमने पचास लाख न्यू शेयर इशू किए हैं, दस रुपए का एक एट द रेट हंड्रेड, यानी नब्बे रुपए का क्या आ गया यहाँ पे प्रीमियम आ गया। ध्यान देना, तो अगर मैं यहाँ पे पचास लाख इंटू में दस कर दूं तो कितने हो गए, पचास इंटू दस कितने होते हैं, पांच सौ, पांच सौ लाख यानी पांच करोड़ हो गए अल्टीमेटली देखा जाए। और ये सारा डिजिट करोड़ में चल रहा है तो न्यू फ्रेश इशू में मैं डाल दूंगा पांच करोड़। और अगर मैं सिक्योरिटी प्रीमियम निकालूं तो पचास इंटू में नब्बे, तो पचास इंटू में नब्बे कितने हो जाते हैं भाई, पचास इंटू में नब्बे साढ़े चार सौ, पैंतालीस सौ लाख। और आप अगर एक पॉइंट हटा दो तो ये आ जाएगा हमारा साढ़े चार सौ।
नहीं दो जीरो हटाएंगे ना तो पैंतालीस आ जाएगा, दो जीरो हटाएंगे ना इसमें से। करोड़ में बनाने के लिए सौ में होता है ना, अगर सौ लाख का एक करोड़ होता है तो जैसे पाँच सौ को मैंने पांच लिखा है, ऐसे पैंतालीस सौ को कितना आ गया, ये आ गया हमारा एसपी। और ये एसपी कौन सा है, करंट ईयर का है। ये सारी चीजें आपको दिमाग में लेके चलना है। बायबैक करें हैं बीस शेयर्स, बीस लाख शेयर दस रुपए का एक, तो बीस लाख इंटू में दस रुपए का एक, तो दो सौ हो गए, तो दो जीरो हटा दो, दो लाख हो गए, तो बायबैक हो गए, तो बायबैक क्या हो जाएगा हमारा माइनस। अब सर इसके ऊपर सिक्योरिटी प्रीमियम पेड किया है पचास, तो कितने प्रीमियम पेड किया है, तीस रुपए पेड किया है, तो यहाँ पे आ जाएगा बीस लाख इंटू में तीस, यानी कितने हो गए तीन सौ, यानी तीन रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम पेड किया। तो आप प्रीमियम की बात अगर देखोगे तो पैंतालीस आए थे और तीन रुपए प्रीमियम पेड हो गए यहाँ। अरे sir auditing and corporate governance में तो थ्योरी है ना पूरा, हाँ बिल्कुल पूरा का पूरा थ्योरी है और कुछ केसेस हैं जो कि आपको पढ़ने होंगे। क्या कह रहे हो, प्रीमियम पचास रुपए था ना, चालीस आएगा, सॉरी इसने दस वाले शेयर को कितने में बायबैक किया, पचास, तो चालीस आएगा ना, तो चालीस यानी कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ, आठ, आठ सौ, तो यानी आठ, और ये दो आ गया। ये सिक्योरिटी प्रीमियम चला जाएगा और ये सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा आ गया है। बोनस इशू किया है इसने कितने, पैंतालीस करोड़ के, तो भैया बोनस इशू पैंतालीस करोड़ के हैं तो ये प्लस कर दोगे पैंतालीस, यही है यहाँ पे और तो कुछ है नहीं। तो फटाफट से हम इसका बैलेंस निकाल लेते हैं, क्या आएगा बैलेंस, सिर्फ ये इक्विटी का बैलेंस निकल के आएगा। तो सर हेयर इक्विटी का बैलेंस forty, forty five plus five minus में दो, तो एक सौ आठ करोड़ आ गया। ये आ गया इक्विटी। हम चेंज इन इक्विटी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, लास्ट ईयर के पेपर में आया था, तो ये हमने एक अलग निकाल दिया। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा इसके बाद, अदर इक्विटी। बुक के अंदर सॉल्यूशन देखोगे तो सबको क्या करा इन्होंने, इसी के साइड में कॉलम ड्रॉ करके अदर इक्विटी कर दिया, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसको बैलेंस शीट के पर्पज से दो पार्ट में ही डिवाइड करूंगा मैं इसको। चलिए सर सबसे पहले हमारा दे रखा है क्या क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखते जाएंगे और करते जाएंगे। यहाँ पे ये वाला तो हो गया डन, ये भी हो गया डन। रिटेन अर्निंग बिगनिंग में सौ, इसके बाद रिटेन सिक्योरिटी प्रीमियम बिगनिंग में पचास, सिक्योरिटी प्रीमियम आ गया, ये बिगनिंग का सारा चलेगा हमारा। कैपिटल रिडम्पशन सीआरआर कितने हैं, पचास। रीवैल्यूएशन रिजर्व एक कॉलम और बना ले, ये भी बिगनिंग है, चलो रीवैल्यूएशन ये भी पचास, ये लो भाई हो गया। अब correction prior period item, prior period item, ये वाला कौन सा है? प्रायर पीरियड, और यहाँ पे जो करेक्शन लगेगा वो करंट ईयर, करंट ईयर का तो वैसे नेट प्रॉफिट में प्रायर पीरियड आइटम है। क्या कहता है भैया, क्या करेक्शन लगा? हमारा प्रॉफिट क्या हुआ रिजल्ट में इंक्रीज पाँच करोड़ से, तो इसी में लेना है हमें पाँच करोड़, पाँच करोड़ रुपए, ठीक है। एक तो ये हो गया। इसके लिए आपको जैसे मैंने यहाँ पे ये लाइन लिखा है, ये लाइन ना लिख के आपको वो लाइन लिखना होगा जो कि सवाल में गिवन है। दैट इज आपका क्या गिवन है, correction prior period resulting increase, correction आ गया ये। और वहाँ पे रिजल्ट में बोल रहा है क्या हो रहा है प्रॉफिट पे इंक्रीज, तो इसलिए मैं प्लस में लेके चल रहा हूँ। अगेन कहता है अकाउंटिंग पॉलिसी, और फिर से हमारे प्रॉफिट में क्या रिजल्ट आया, इंक्रीज हुआ, तो अकाउंटिंग पॉलिसी। बस इसको थोड़ा सा आपको पूरे पूरे स्टेटमेंट लिख दीजिएगा जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ताकि अच्छा रहे। और यहाँ कितने दस का है, ठीक है। अब ये टोटल हो जाना है। इसके बाद क्या देता है, नेट प्रॉफिट दे दिया इसने, कितने का है, कहता है चार crore net gain foreign exchange. बोलता है भैया इसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम है, ये फॉरेन एक्सचेंज से जो हुआ ना एक्स्ट्रा, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम तो इसमें लिया ही नहीं जाता, तो छोड़ो। कितने बीस करोड़ का है, सीधा सीधा नेट प्रॉफिट कितने का, बीस करोड़ का, इसी में जाएगा। रिटेन अर्निंग नेट प्रॉफिट का कोई अलग कॉलम नहीं बनेगा और रिटेन अर्निंग के कॉलम में ही चला जाएगा, नहीं, क्योंकि ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम को कुछ भी नहीं करना, इसमें कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है। अगर यही काम कर रहे होते हम किसमें, पुराने वाले बैलेंस शीट में, तो फिर हम माइनस करके उसको अलग से दिखाते हैं। यहाँ कहता है revaluation gain property plant and equipment, revaluation gain हुआ है, तो गेन के केस में हम यहाँ पे दिखा देंगे जो कि चेंजेस हुआ है हमारा, तो इसको अलग से दिखा देंगे नीचे, ठीक है ना। Restated balance net profit general reserve यहीं पे दिखा देंगे। रीवैल्यूएशन गेन, तो रीवैल्यूएशन गेन यहाँ दिखा देते हैं, चलो यहाँ लिख देते हैं रीवैल्यूएशन। ये करंट ईयर का है, कब है का है, Revaluation gain on property plant equipment intangible, बताया नहीं है तो करंट ईयर का होगा तो प्रायर पीरियड में मत डालो इसको, यहाँ दिखा दो रीवैल्यूएशन गेन कितने का है, दस करोड़। तो मैं यहाँ पे हटा दूँगा, वैसे सामने लिख देता हूँ कि दस का आ गया, ठीक है। Dividend paid during the year पांच करोड़, तो डिविडेंड पेड किया है पांच करोड़, तो पांच करोड़ माइनस में हो जाएगा। इसके बाद क्या कहता है, इशू हो गया, बायबैक हो गया, बोनस तो हो ही गया, और कुछ रह गया क्या, और कुछ रह गया इसमें, देखो आप चेक करो, और कुछ रह गया क्या, और कुछ तो नहीं रहा। इसको क्वेश्चन को हटा दूं मैं, इस क्वेश्चन को मैं हटा देता हूं क्योंकि मैंने सारे आइटम इससे ले लिए, तो मैं इसको हटा देता हूं सो दैट हटाने की जगह पे मैं इसे स्मॉल कर देता हूं, ठीक है। यहां तक था, ये दस था ना, दस। अब आ जाइए सर टोटलिंग वाले काम को कर लेते हैं। ये रीस्टेटेड बैलेंस मतलब यहां से यहां तक टोटल कर लो। एक और कॉलम बनाना है टोटल का, जो कि मेरे पास स्पेस अभी बना लेंगे और बना देंगे। तो ये आ गया रीस्टेटेड बैलेंस, कितने हो गए 110, 115, ठीक है। ये कितने हो गए 50, ये कितने हो गए 50, ये कितने हो गए 50। और आप टोटल को भी दिखाना चाहते हो तो दिखा सकते हो टोटल। टोटल इसलिए दिखाते हैं ताकि हमें लास्ट में टोटल करने में आसानी रहे, इसलिए टोटल का दिखा देते हैं। टोटल में इन सबको जोड़ दो, कितने हो गए ये डेढ़ सौ, ढाई सौ, और यहाँ पे ये कितने हो गए पाँच और दस, पाँच और दस। यहाँ पे रीस्टेटेड बैलेंस यही टोटल आ जाएगा जो कि यहाँ से टोटल आएगा। हमें यहाँ से लेके चलें चाहे ये टोटल कर दें, दो सौ पैंसठ आ गया, ठीक है। अब आ जाते हैं सर सिक्योरिटी प्रीमियम की बात करने के लिए। सिक्योरिटी प्रीमियम में हमारे करंट ईयर में चेंज था, तो फ्रेश इशू पे सिक्योरिटी प्रीमियम है एसपी। आपको पीछे क्वेश्चन में बताया था कि फ्रेश इशू पे हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम करंट ईयर का कितना आया था 45, तो नाउ 45 और प्लस कर दे सिक्योरिटी प्रीमियम में, और यहां से माइनस हो जाएगा हमारा बायबैक पे, बायबैक पे सिक्योरिटी प्रीमियम। अब हो सकता है बायबैक केस पे आपने सिक्योरिटी प्रीमियम का पेड राइट ऑफ करने के लिए यूज किया हो या ना किया हो, सकता है आपने फ्री रिजर्व यूज कर लिया, हो सकता है आपने सीआरआर सीआरआर तो यूज किया होगा बायबैक और बोनस के लिए, तो वो भी अभी ट्रीटमेंट कर लेंगे। तो सिक्योरिटी प्रीमियम मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कितने थे, आठ रुपए का, तो आठ रुपए यहाँ पे दिखा दिया, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो आपने क्या इशू किया था सर, पीछे आ जाओ, आपने इशू किया था बोनस 45, तो सीआरआर यूज होगा 45 का, तो बोनस यूज किया तो सीआरआर यूज होगा 45 का, तो 45 माइनस कर दो, नीचे सीआरआर ट्रांसफर बोनस, ट्रांसफर बोनस, तो कितने सीआरआर 45। उसके बाद आपने क्या इशू बायबैक भी किया था, बायबैक में कितने सीआरआर क्रिएट होता है, बायबैक में तो सीआरआर क्रिएट होता है ना, कितने क्रिएट करेंगे सीआरआर? जितने फेस वैल्यू है उसके बराबर का। तो अगर हम फेस वैल्यू के बराबर का सीआरआर देखें तो बायबैक हमें दो क्रिएट करना है। तो दो रुपए क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कहाँ से करें सीआरआर? पहले से अगर हमारे पास पड़ा हुआ है तो आ, हमें क्रिएट करने के वैसे क्रिएट अगर करेंगे तो प्रॉफिट में से दो माइनस कर दो और सीआरआर में दो जोड़ दो, यही कर सकते हैं। सीआरआर क्रिएट कहाँ से किया जा सकता है? हमारा रिजर्व एंड सरप्लस से किया जा सकता है, इन सभी से कर सकते हैं। तो हम एक काम करते हैं, या फिर सिक्योरिटी प्रीमियम भी यूज हो सकता है यहाँ पे बायबैक के टाइम पे। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर पे सिक्योरिटी प्रीमियम यूज नहीं होता, लेकिन बायबैक के टाइम पे हो सकता है। तो मैं ऐसा करता हूँ, दो रुपए का यहीं से सीआरआर निकाल लेता हूँ। आपके पास काफी मल्टीपल ऑप्शंस हैं, सीआरआर यूज करेंगे हम, यहाँ से दो रुपए माइनस कर देंगे और दो रुपए यहाँ पे क्या कर देंगे, ये वाला तो माइनस हो गया ना, और ये दो यहाँ चला गया, ठीक है। चलो अब टोटलिंग कर देते हैं फटाफट से और दोनों का टोटल बता देंगे। ये चेंज इन इक्विटी आ गया, ये कितने आ गए सर? ये दस रुपए क्या था, ये दस रुपए आ गया। यहाँ पे देखिए कितने आ गए, फोर्टी फाइव। ये क्या है, सिक्योरिटी में यूज है ना, ये फोर्टी फाइव आया है, सिक्योरिटी प्रीमियम फोर्टी फाइव आया है ना, तो फोर्टी फाइव आया है या यूज हुआ है, ठीक है। ये ऐसे ही टोटल कर लेते हैं, एक मिनट रुको, पहले ऐसे कर लेंगे फिर ऐसे। इसका टोटल कर लो, क्या बनता है, एक सौ पंद्रह माइनस प्लस बीस और माइनस पाँच, ये बन गया एक सौ तीस, सिंपल। इसका पचास प्लस पैंतालीस माइनस आठ माइनस दो, ये बन गया एटी फाइव। इसके बाद पचास माइनस पैंतालीस प्लस दो, ये सेवन बच गया, ये साठ बच गया। तो आप इसको ऐसे टोटल कर लो, पता चल जाएगा। एक सौ तीस, एटी फाइव, सेवन और सिक्सटी, ये आ गया टू एटी टू। और पहले का टोटल कितना था हमारा, एक सौ आठ, तो इसको प्लस कर दो एक सौ आठ को, तो ये तीन सौ नब्बे आपका टोटल चेंज इन इक्विटी बन जाएगा। और हमें इकट्ठा दिखाने की जरूरत भी नहीं है, ये आ गया। चलो अब इसको कर देते हैं यहाँ से, ये माइनस फोर्टी फाइव कर देना, और ये प्लस माइनस तो जीरो ही हो गया जब सी आर आर में जाएंगे। तो अब इसको भी टोटल करोगे, टू सिक्स फाइव प्लस दस, टू सिक्स फाइव प्लस दस plus forty five minus forty five, two seventy five minus two eighty two, और सात रुपये रह गया। क्या रह गया, सात रुपये? नहीं, सी आर में बच रहा है, इधर ले जाने में कुछ तो नहीं रह गया। अच्छा ये रह गया ना माइनस पाँच, ये नहीं लिया ना हमने इधर ले जाने में, और नेट प्रॉफिट 20 भी नहीं लिया, और क्या नहीं लिया, चलो ये चला गया, ये चला गया, ये चला गया, 10 आ गया, 45 प्लस में आ गया, ये 8 भी रह गया ना, तो इसको नेट करके ले लेता हूँ मैं, 45 माइनस में 8, 37 ले लेता हूँ इसको मैं, और बाकी चलो छोड़ो, नहीं तो इसमें कॉम्प्लिकेशन जा रही है इसमें, तो हम एक काम करते हैं ना, इस कॉलम को टोटल को हटा ही दो, मैंडेटरी ऐसा नहीं है, मैं सिंपली यहाँ पे लिख लेता हूँ टोटल, इसको टोटल कर लो, ये तो सही रहेगा 282। तो ये हमारा हो गया चेंज इन इक्विटी। तो चेंज इन इक्विटी में क्या हुआ सर, हमारे अदर इक्विटी में 282 का आ गया चेंजेस, और जो हमारा नॉर्मल था 108 का आ गया। आप बुक में या 10 ईयर में देखोगे तो मैं दिखा देता हूँ 10 ईयर में कैसे कर रखा है निकालना। सर सीआरआर में 45 माइनस क्यों हुआ, बोनस शेयर इशू किए थे ना, याद करो बोनस शेयर इशू किए थे ना। यहाँ पे देखो, इसको थोड़ा सा नोट क्लियर कर देता हूँ, ये वाला नोट आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो मैं क्लियर कर देता हूँ। देखो मैंने क्या करा था, हमने सबसे पहले तो फ्रेश इशू किया था, तो फ्रेश इशू का कर देते हैं, कलर चेंज कर देते हैं, फ्रेश इशू। फ्रेश इशू में हमारे इक्विटी में तो चला जाएगा कितने, 10, 50 इंटू में 50 इंटू में 10, यानी आ गया 500, जो कि करोड़ में ले जाएं तो 5 आ जाएगा, 2 जीरो हटा देंगे, ठीक है। और ऐसे इस पे सिक्योरिटी प्रीमियम भी लिया गया, दैट इज 50 इंटू आपने 10 वाली चीज को 100 में बेचा है तो इंटू में 90, तो ये आ गया 450, 4500 आ गया, ठीक है, 90 4500, तो आप इसमें 2 जीरो हटाओ तो ये 45 का सिक्योरिटी प्रीमियम आ गया हमारे पास। अब बोनस पे आ जाते हैं। बोनस के अंदर आपने क्या करा, जहां सीआरआर आपको यूज करना पड़ेगा, बोनस आपने दिए हैं, क्वेश्चन ने लिखा है कि बोनस हमने 45 करोड़ के दिए हैं, तो अगर 45 करोड़ के 45 के दिए हैं तो सीआरआर तो आप 45 कम करोगे ना। बोनस शेयर की एंट्री क्या होती है हमारी, आ, CRR account debit to bonus share, फिर bonus share to equity share capital, याद होगा, तो वो हो गया। अब हम बात करते हैं बाय बैक में। बाय बैक में हुआ क्या, हमने 10 वाले शेयर को 50 में खरीदा, तो 20 इंटू में 10 तो हमें पेमेंट करना पड़ेगा, दैट इज 200 हो गया, तो ये 2 रुपए के काउंट में आ गया। और 50 था तो 200 इंटू में अगर 40 करोगे तो ये आ गया 800 रुपए, तो इसको 8 रुपए करोगे, 8 रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम पेड किया। इसलिए आप यहाँ पे देखोगे मैंने 8 रुपए यहाँ पे ये माइनस किया है क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम यूज हुआ है। 2 रुपए मैंने इससे उठा के सीआरआर में ले गया, इसलिए यहाँ पे यूज हुआ है, ऑल्दो मैं 2 रुपए यहाँ से भी इस्तेमाल कर सकता था। दिखाओ एक बार, आप 10 ईयर में देखोगे, मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ।
आप देखिए टेन ईयर में, आप टेन ईयर में देखोगे सिंपली आपको विजुअल हो रहा होगा, तो ये बनाया हुआ है उन्होंने, शेयर कैपिटल यहीं डाल दिया है, ठीक है ना, यहीं डाल दिया। ये शायद क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज है ना, नहीं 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 नहीं, forty five six ten two ten, इनका टोटल कहाँ है, टोटल नहीं दिखाया इन्होंने, तो इनका इक्विटी तो बड़ा कम आ रहा है, इसमें फ्रेश इशू नहीं है। चलो मैं दिखाता हूँ मैंने कहाँ से किया, मैंने पीसी तुलसियान से, देखना थोड़ा सा चेंज है, ये देखो थोड़ा चेंज है, एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं था, आप देखोगे तो समझ जाओगे। ये क्वेश्चन था हमारा, एक दो पॉइंट्स उसमें से रिड्यूस किया गया है। तो इन्होंने क्या करा, शेयर कैपिटल यहीं डाल दिया, बाकी सारी चीजें यहीं पे दिखा रहे हैं। ये मैंने शेयर कैपिटल को बिल्कुल सेपरेट कर दिया, रिजर्व एंड सरप्लस को सेपरेट कर दिया, और वो इस तरीके से बनाए इन्होंने, और मैंने भी इस तरीके से बना दिया। इन्होंने क्या करा, बायबैक में दो रुपये माइनस शेयर कैपिटल का पार्ट हो गया, पांच रुपए यहाँ पे, सारी चीजें बिल्कुल सेम है और उसी हिसाब से इन्होंने करा हुआ है जो मैंने किया है, ठीक है। बाकी टेन ईयर के अंदर एक दो पॉइंट चेंज है, टेन ईयर का सेम क्वेश्चन नहीं था, एक दो पॉइंट क्या था टेन ईयर में चेंज था, ठीक है ना, है ना, चेंज है ना, थोड़ा बहुत चेंज है। तो एक क्वेश्चन मैंने करा दिया, अगर आपने ये कर लिया तो hundred percent I am sure कि आप टेन ईयर वाला भी क्वेश्चन कर लोगे। बस मेरे ख्याल फ्रेश इशू भी नहीं है, दिखाओ एक बार मैं बता देता हूँ क्या क्या चेंज है, बस वो दे दो क्वेश्चन, क्वेश्चन दे दो, खाली पेज दे दो ना बस। देखो टेन ईयर का क्वेश्चन ये है और मेरा क्वेश्चन ये है, मैं सामने अगर रखूं क्या चेंजेस है, अरे मैं बता देता हूँ टेन ईयर का, काफी बच्चे पूछ रहे थे उसके लिए मैं बोल रहा हूँ। तो सर इक्विटी शेयर ठीक है, ठीक है, मैं क्या क्या चेंज है वो मैं यहाँ कर देता हूँ। ये सेम है, ये सेम है, जो सेम है टिक मार दूंगा। रिटेन अर्निंग सौ करोड़ है, ये भी सेम है। इसके बाद सिक्योरिटी में पचास करोड़, ये भी सेम है। फिर पचास करोड़, ये भी सेम है। फिर एक और जो पचास करोड़ रुपए है वो नहीं है क्वेश्चन में, कौन सा पचास करोड़ नहीं है, रिवैल्यूएशन रिजर्व वाला पचास करोड़ नहीं है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे कैपिटल रिजर्व के बाद रिवैल्यूएशन रिजर्व जो है ना वो पचास करोड़ की जगह पे यहाँ पे पांच करोड़ है बुक में, ठीक है। देखिए चेंज आ गया। करेक्शन पीरियड पांच करोड़ ठीक है, दस करोड़ ठीक है, बीस करोड़ ये भी ठीक है, एक करोड़ रिवैल्यूएशन प्रॉपर्टी में जो यहाँ दस करोड़ दे रखा है ना, यहाँ पे क्वेश्चन में एक करोड़, ये बदलाव कर दिया इन्होंने। डिविडेंड पांच करोड़ का है, ये भी ठीक है, और बायबैक भी बिल्कुल सेम है, और इशू बोनस शेयर दे रखा है, यहाँ पे फ्रेश इशू का पॉइंट नहीं है और इसमें फ्रेश इशू का पॉइंट था, बस ये तीन चेंजेस था। और मैं समझता हूँ ये एक बार आप क्वेश्चंस करेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये था हमारा थोड़ा सा चेंज इन इक्विटी। मैं दोबारा बता दूँ, सीएसआर वाला पॉइंट आपको यूनिट नंबर फाइव में मिल जाएगा। सीएसआर का क्या है ऑब्जेक्टिव, क्या है नहीं है। एक डिविडेंड वाला भी पॉइंट आता है कि डिविडेंड हम थ्री ईयर से ज्यादा एक्सीडिंग नहीं दे सकते। वो अगर आपने कंपनी लॉ की क्लास ले रखी है तो डिविडेंड वाले चैप्टर में मैंने कराया हुआ है, अगर नहीं ले रखी तो मैं वीडियो डलवा दूँगा जिस बच्चों का है, बाकी वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना रेलिवेंट नहीं है। तो ये था आपका कुछ बच्चों का डाउट चेंज इन इक्विटी, और इसके साथ साथ एक रिलेटेड पार्टी का भी ए एस एटीन है जिसको आपको करना है। रिलेटेड पार्टी का ए एस एटीन के अंदर सिंपली है, थ्योरी का पॉइंट है। रिलेटेड पार्टी का मतलब क्या होता है कि जो बैलेंस हमारे बिजनेस में हम क्या करते हैं कई बार कि जो हमारे बिजनेस में होता है हम सारा कॉन्ट्रैक्ट अपने रिश्तेदार को दिला देते हैं, तो वहाँ पे जो, अ, अनबै-, जो हमारा सेपरेट एंटिटी है वो कहीं ना कहीं हो जाता है। मान लो कि मैं कंपनी के अंदर एक पर्सन हूँ और मैंने कंपनी के हित में ना सोच के मैंने अपने फैमिली के, अ, उसके, अ, सोचा है वेलफेयर के लिए, और फैमिली को मैंने सारे कॉन्ट्रैक्ट दिला दिए, और फैमिली जो चीजें बाहर सौ रुपए का बिक रहा था मैंने फैमिली को बोला कि भैया एक सौ दस का इससे ले लो और ये अच्छा है। तो अब कंपनी कैसे पहचानेगी कि इसने फैमिली का फायदा किया, ऐसे तो कोई भी बता सकता है। तो कंपनी ने बोला कि अगर तुम्हारे पास बीस परसेंट कंपनी का स्टेक है तो तुम रिलेटेड पार्टी माने जाओगे। अगर तुमने ऐसा कोई काम किया है जो मार्केट वैल्यू से तुमने किसी को महँगे में कॉन्ट्रैक्ट दिला दिया है, कंपनी के इसके लॉस है, तो उसके लिए तुम जिम्मेदार हो। तो वो बस रिलेटेड पार्टी के आठ दस पॉइंट्स हैं जो कि आपको पढ़ने हैं रिलेटेड पार्टी वाले में, जो ए एस एटीन है। और ये ए एस एटीन सीबीसीएस वालों में नहीं है, सिर्फ एनईपी वालों में है। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा दो, सीबीएस में आएगा, बिल्कुल सीबीएस में यानी ये तो आएगा आएगा आएगा, सारे सीबीसीएस वाले बच्चे हैं। शिवम क्या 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 पैंतालीस के सर फाइनल अकाउंट में जो आपने बैलेंस शीट बनवाया है उस तरीका से ही बनाना, बिल्कुल बनाना है, मैंने बोला बच्चों को डाउट आएगा तो उसी से बनाना है। और अब आपके देखो कल तो एग्जाम है, कल जिन बच्चों का एग्जाम होगा bcom ऑनर्स का, कुछ और टॉपिक जैसे जैसे मैं ढूंढता रहूँगा, मैं छोटे छोटे वीडियो डालता रहूँगा। सर किसी एक बुक से कराइए करें प्लीज। अब देखिए बच्चे कह रहे हैं एक बुक से, ऐसा नहीं होता। हमें जब पढ़ाना होता है ना तो हमें इसके अलावा बहुत सारी बुक, अगर मैंने ये चेंज इन इक्विटी वाला बताऊँ ना तो ये सीएफए में आता है, आईएफआरएस के अंदर, तो बहुत सारी चीज़ों को हमें देखना पड़ता है, उसके हिसाब से कराना पड़ता है। एक बुक से कभी भी पेपर नहीं बनता है। हाँ, एक बुक को बेस मान के हम प्रैक्टिस कर सकते हैं बस। यस, एनईपी में भी आएगा। और कुछ बच्चों के डाउट्स स्टिल जो भी रहते हैं अब उसके डाउट सॉल्व होने चालू हो जाएँगे, क्योंकि मैं तो अभी क्लास ले रहा था।